ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का दिन शुभ और मंगलमय हो और श्री गणेश जी की कृपा आप सभी पर बनी रहे। अब सुनिए आज की कथा। कमलासुर ने देखा कि गणेश जी स्वयं युद्ध करने आ रहे हैं, तब तो उसे बड़ी प्रसन्नता हुई। सोचा कि अब इसे शीघ्र ही वश में कर लिया जाएगा। परंतु जैसे ही उसकी दृष्टि गणेश जी के पीछे पीछे आने वाले शिवगणों पर पड़ी तो वह हैरान हो गया। न जाने कहाँ से इतना जन समुदाय उमड़ आ रहा था। सामना होते ही दोनों पक्षों की सेनाएं एक दूसरे पर टूट पड़ी। असंख्य राक्षस मारे गए, कुछ शिवगण भी धाराशायी हुए। तभी मयूर ने कमलासुर के अश्व पर चंचू अर्थात चोंच से प्रहार कर दिया। इस कारण उसका अश्व धाराशायी हो गया। तभी वह असुर संभाल कर आकाश में उड़ने लगा। उसने क्रोधित होकर वहीं से भयंकर बाण वर्षा आरंभ कर दी। इधर मयूरेश ने भी घोर बाण वर्षा से ही उसका उत्तर दिया। राक्षस ने अपनी माया फैलाई, जिसे मयूर ने सहज में ही नष्ट कर दिया और फिर उसे अपनी माया दिखाई। अब असुर जिधर देखता उधर मयूरेश ही मयूरेश दिखाई देने लगे। उसने अपनी आंखें बंद कर ली तो अपने हृदय में भी मयूरेश के ही दर्शन हुए। ये देखकर वह अत्यंत आश्चर्यचकित हुआ और अपना वश न चलता देखकर रण क्षेत्र छोड़कर भाग निकला। देवताओं ने ये देखा तो वे उसे पकड़कर ले आए और बोले, राक्षस, तू जाता कहाँ है? कायरों की तरह भागकर दैत्य कुल को अपयश का भागी मत बना, युद्ध कर। विवश होकर कमलासुर फिर से युद्ध करने लगा। उसने घोर गर्जना की और अनेक प्रकार तीक्ष्ण अस्त्र शस्त्र लेकर प्रहार करने लगा। उसने फिर से तरह तरह की मायाएं रची, किंतु मायानाथ के सामने उसकी एक भी नहीं चली। सारी मायाएं देखते ही देखते विलीन हो जाती। अंत में मयूरेश ने त्रिशूल से उसके मस्तक पर प्रहार किया, जिससे मस्तक कटकर भीमा नदी के दक्षिणी तट पर जा गिरा। राक्षस की विशाल सेना नष्ट हो चुकी थी। चारों ओर मयूरेश्वर का जयघोष हो रहा था। प्रसन्न हुए उमा महेश्वर ने अपने पुत्र का अभिनंदन किया और देवगण तथा मुनिगण प्रसन्न होकर उनकी स्तुति करने लगे। आकाश से पुष्प वर्षा होने लगी। विश्वकर्मा जी ने उपस्थित होकर वहीं मयूरेश क्षेत्र का निर्माण किया। सुंदर नगर बसाया गया तथा सभी के रहने की समुचित व्यवस्था की। शिवजी पार्वती जी के लिए एक सुंदर भवन बनाया। उसमें उन्होंने मयूरेश्वर गणेश जी के साथ निवास किया। मंगल नामक एक अत्यंत भयंकर और महाबलशाली दैत्य था। वह वराह का रूप बनाने में भी बड़ा सिद्धहस्त था, इसलिए उग्रेक्षण की आज्ञा होने पर भयंकर और विशाल काय वराह का रूप धारण करके वह मयूरेश क्षेत्र में आया और बड़े बड़े वृक्षों को टक्कर मारकर गिराता और धरती को कपाता हुआ मयूरेश के सामने आकर उछल कूद करने लगा। गणेश जी ने जैसे ही उसे देखा, तुरंत ही उसके दांतों को पकड़कर तेजी से उसे ऊपर नीचे करने लगे, किंतु वह छुड़ा ना सका।
मयूरेश्वर ने उसके दांतों को ही ऊपर नीचे करते हुए अवसन्न कर दिया और अंत में उसका शरीर प्राणहीन कर दिया। एक दिन शिवजी ने अपने मस्तक से चंद्रमा उतार कर रख दिया था, जिसे वो हर क्षण अपने मस्तक पर धारण करते हैं, जिसे लेकर गणेश जी बालकों के साथ खेलने के लिए कुछ दूर पर चले गए। भगवान शंकर ने चंद्रमा को ना देखकर गणों से उसके विषय में पूछा तो वे कहने लगे, प्रभु, उसे तो आपके पुत्र उठा ले गए हैं। हमने समझा कि आपकी आज्ञा से ही लेकर जा रहे होंगे, इसलिए उन्हें टोका भी नहीं। शिवजी ने सुनते ही एक गण को आदेश दिया कि जाओ और बालक से चंद्रमा ले आओ। गण ने जाकर मयूरेश से चंद्रमा देने को कहा तो वे बोले, अभी तो इसके साथ खेल रहा हूं, बाद में दूंगा। गण ने लौटकर शिवजी को उनका उत्तर बता दिया तो उन्होंने अब कई गणों को एक साथ भेजते हुए कहा कि अगर वो चंद्रमा दे दे तो ठीक, नहीं तो उसे ही यहाँ लेकर आओ। शिव गणों ने गणेश जी से चंद्रमा मांगा तो इस बार भी उन्होंने नहीं दिया। इस पर गणों ने कहा कि तो स्वयं अपने पिताजी की सेवा में उपस्थित होकर साफ साफ कह दीजिए। गणेश जी ने उत्तर दिया कि मैं तीनों लोकों को उत्पन्न करने वाली अत्यंत महामयी माता शिवा का पुत्र हूँ। तुम जैसे सामान्य लोग मुझे भला कैसे ले जा सकते हो? ऐसा कहकर उन्होंने लंबी सांस छोड़ी, जिससे विवश हुए शिवगण हवा में पत्तों की तरह उड़ते हुए शिव जी के सामने जाकर गिर गए। उनकी दशा देखकर शिव जी को क्रोध आ गया। उन्होंने प्रमथ आदि गणों को आज्ञा दी कि जाओ और गणेश को पकड़ कर लाओ। प्रमथ आदि गण ने आज्ञा पालनार्थ गणेश जी से जाकर कहा कि हे मयूरेश्वर, आपके पिता बुलाते हैं, तुरंत चलिए। इधर अस्वीकृति सूचक सिर हिला दिया, अर्थात मना कर दिया। तब गणों ने कहा, फिर तो हम आपको बलपूर्वक लेकर चलेंगे। गणेश जी ने उनका प्रयास देखा तो उन्हें मोहित करके खुद अंतर्ध्यान हो गए। अब वे वन वन में जाकर उनकी खोज करने लगे। गणों ने कभी इधर देखा तो गणेश जी दिखाई देते और कभी उनके पीछे दौड़ते तो वो खुद गायब हो जाते। इस प्रकार वे जब अधिक थक गए तब गणेश जी एक स्थान पर जा बैठे और तब गणों ने उन्हें पकड़ लिया। जैसे ही उन्होंने पकड़ा, गणेश जी ने अपना भार अधिक बढ़ा दिया। गणों ने उन्हें बांधकर वहां से ले जाने का प्रयास किया, किंतु वे उन्हें उठा ही नहीं सके। बहुत प्रयास करने पर भी असफल रहने पर उन्होंने शिवजी से कहा कि भगवान, हमने तो उन्हें लाने का बहुत प्रयास किया, किंतु हम सब मिलकर भी उन्हें उठा नहीं सके, इसलिए अपनी असफलता पर हमें लज्जा आ रही है। सुनकर शिवजी हंसने लगे। अब उन्होंने नंदीश्वर को बुलाया और कहा कि नंदी, आश्चर्य है कि अकेला गणेश इतना भारी हो गया कि कोई भी उसे यहाँ लाने में समर्थ नहीं हुआ। अच्छा, अब तुम जाकर उसे साम दाम दंड भेद की नीति के साथ लेकर आओ।
शिवजी की आज्ञा पाकर नंदीश्वर चले और मुनि कुमारों के साथ खेलते हुए गणेश जी से जाकर कहने लगे, हे गणपति, आपके पूज्य पिताजी बुला रहे हैं, इसलिए आपको शीघ्र ही वहां चलना होगा। अब की बार भी उन्होंने नामे सिर हिलाया तो नंदीश्वर कहने लगे, अगर स्वेच्छा से नहीं चलोगे तो मैं बलपूर्वक ले चलूंगा। मुझे सामान्य गणों या फिर प्रमथादि के समान मत समझना। नंदी का अहम भाव देखकर गणेश जी को उन पर हंसी आ गई और तब उन्होंने तीव्र वेग से सांस छोड़ी। बस फिर क्या था, नंदीश्वर को जोर की एक पटकी लगी और गहरी चोट के कारण मूर्छा आ गई। जब होश आया तो उठकर शिवजी के पास जाकर कुछ कहना ही चाहते थे कि उनकी दृष्टि शिवजी की गोद में बैठे गणेश जी पर चली गई। उनके पास चंद्रमा नहीं था, वो तो शिवजी के मस्तक पर ही विराजमान हो गया था। लज्जित नंदी ने शिवजी से निवेदन किया कि प्रभु, आपके ये पुत्र आपके ही समान महिमावान हैं, आज से हम इन्हें भी अपना स्वामी मानते हैं। तभी समस्त शिवगण उनकी स्तुति करके जय घोष करने लगे। गणेश्वर गणपति गणराज की जय, गणेश जी की जय, मयूरेश्वर की जय। अब मयूरेश्वर की तेरहवीं वर्षगांठ थी। गौतम आदि ऋषियों ने वहां आकर इंद्रयाग करवाया। तभी वहां कल विकल नामक दो राक्षस आकर अनेक प्रकार के उपद्रव मचाने लगे। उन्होंने भैंसे का प्रचंड रूप धारण किया हुआ था। गणराज ने उनके मस्तक पर वज्र के समान मुक्के का प्रहार किया, जिससे वे अत्यंत व्याकुल होकर धरती पर गिर गए और रक्तवमन करके इस लीला से मुक्त हो गए। इंद्रयाग में गणेश जी ने देवराज इंद्र की उपेक्षा कर उन असुरों को मारा था। पहले तो इंद्र अपनी उपेक्षा का कारण नहीं समझ सके, किंतु असुरों के मारे जाने पर उन्हें अपनी भूल का एहसास हुआ और उसके बाद उन्होंने मयूरेश्वर की स्तुति कर उन्हें प्रसन्न किया। अब गणेश जी पूरे पंद्रह वर्ष के हो गए थे। इस आयु तक वे अनेकों राक्षसों का संहार कर चुके थे। इस कारण उनकी ख्याति सर्वत्र फैल गई थी। उनके अद्भुत कर्मों को देखकर देवगण प्रसन्न हो रहे थे। उनकी विवाह योग्य अवस्था देखकर जगत जननी पार्वती जी ने एक दिन शिवजी से निवेदन किया कि प्रभु, गणेश अब विवाह योग्य हो रहा है, इसलिए कोई सुंदर, सुशील और गुणवती कन्या देखकर इसका विवाह कर देना चाहिए। शिवजी कहने लगे, प्रिय, मैं भी यही सोचता था, परंतु ये बाधा सम्मुख है कि इसके समान गुण वाली कन्या की खोज कहाँ की जाए। ये विचार अभी चल ही रहा था कि महर्षि नारद जी वीणा बजाते हुए वहीं आ पहुंचे। शिव और शिवा ने उनका अत्यंत आदर सत्कार कर बैठने को श्रेष्ठ स्थान दिया। तभी शिवजी ने कहा कि देवर्षि, आज तो आपके दर्शन बहुत समय के बाद हुए हैं। नारद जी बोले, हाँ प्रभु, कुछ इधर आना ही नहीं हुआ। फिर आप तो त्रिसंध्या क्षेत्र में निवास कर रहे थे, सहसा ही उस स्थान को छोड़कर यहाँ आ गए।
ब्रह्मदेव ने आपके यहाँ होने की बात मुझे बताई तो सेवा में उपस्थित हो गया। इस प्रकार उनके बीच में वार्तालाप चलने लगा। तभी शिवजी बोले, मुनीश्वर, मयूरेश अब विवाह योग्य हो रहा है। इसके अनुकूल कोई गुणवती कन्या बताने की कृपा कीजिए। देवर्षि बोले, प्रभु, ब्रह्मा जी ने इसीलिए तो मुझे यहाँ भेजा है। उनकी दो कन्याएं हैं, सिद्धि और बुद्धि। सभी प्रकार से सुयोग्य, अत्यंत सौंदर्यमयी और गुणों के तो कहने ही क्या। मेरा निवेदन है कि गणेश जी के लिए आप उन दोनों कन्याओं को स्वीकार करने की कृपा करें। सुनकर शिव शिवा दोनों ही प्रसन्न हुए। विवाह की तिथि निश्चित हुई। दोनों ओर से निमंत्रण पत्र भेजे जाने लगे। चारों ओर आनंद छा गया। देवगण, ऋषिगण, शिवगण और मुनि कुमार सभी प्रसन्न हो उठे। समय पर वर यात्रा की तैयारी आरंभ हुई। बारात बड़ी विचित्र थी। सभी देवता अपने अपने अद्भुत वाहनों पर सवार होकर चल दिए। इंद्र ऐरावत पर, शिव शिवा नंदी पर तथा गणेश जी मयूर पर बैठे हुए थे। पवन देव ने पुष्पों का यान जैसा बनाया था और उसी पर उड़कर चल पड़े। समस्त बाराती समुदाय मस्ती से झूम रहा था। ये वर यात्रा गंडकी नगर की ओर जाने वाले मार्ग से जा रही थी। मध्य में सात करोड़ दैत्यों का एक शिविर लगा हुआ था। वर यात्रा के विशाल जनसमूह को देखकर असुरों को बड़ा कौतूहल हुआ। बोले, कौन हो तुम लोग? कहाँ के रहने वाले हो और कहाँ जा रहे हो? तब समूह में से कुछ लोग बताने लगे कि मयूरेश क्षेत्र में हम लोग रहते हैं। ब्रह्मा जी की पुत्रियों का विवाह है, हम वही बारात लेकर जा रहे हैं। असुर उद्दंड और युद्धप्रिय थे। कहने लगे, दैत्यराज उग्रेक्षण की आज्ञा है तुम्हारे पास? क्या तुम नहीं जानते कि उनकी आज्ञा के बिना कोई जनसमूह इधर से उधर हलचल नहीं कर सकते? अब चाहे वो वर यात्रा हो या तीर्थ यात्रा। देवगणों ने उन्हें समझाते हुए कहा कि ये कोई ऐसा कार्य नहीं है जिसके लिए दैत्यराज की अनुमति आवश्यक होती, इसलिए व्यर्थ ही शुभ कार्य में विघ्न मत डालिए। उधर उद्धत दैत्य सेनापति कहने लगा, बकवास ना करो, हमको जैसा आदेश है हम वही करेंगे। यहाँ से आगे बढ़ने का विचार छोड़ो और चुपचाप वापस लौट जाओ। गणराज को उसकी उद्दंडता अच्छी नहीं लगी। वे तीव्र स्वर में कहने लगे कि व्यर्थ बातें मत बनाओ, चुपचाप मार्ग छोड़ दो, नहीं तो सेना सहित नष्ट हो जाओगे। दैत्य सेनापति कहने लगा, आज बड़ा अच्छा दिन है, हमारा आहार स्वयं हमारे पास आ गया। तुम्हारे जैसे मनुष्य को ही तो हम खा जाने के लिए ढूंढा करते हैं। इसके बाद तो उसने आक्रमण का आदेश दे दिया। उधर से भी शिवगण आगे बढ़े और देवगण उनकी सहायता करने लगे। बड़ा भयंकर युद्ध होने लगा। मयूरेश्वर ने दर्भास्त्र के प्रयोग का आदेश दे दिया। मुनि कुमारों ने हाथ में जल लेकर दर्भास्त्र का संकल्प जल छोड़ा। बस फिर क्या था, दर्भ के सूक्ष्म खंड असुर सेना में फैलकर उनके आंख, कान, नाक आदि मार्ग से सांस के साथ शरीर में प्रवेश करके हृदय को पीड़ित करने लगे।
दर्भ खंडों ने असुरों को व्याकुल कर दिया। कुछ बहरे हुए, कुछ अंधे, कुछ का श्वास मार्ग छिल गया, कुछ के फुफ्फुस और हृदय विदीर्ण हो गए। इस कारण रक्त वमन करने लगे। इस प्रकार कुछ ही क्षणों में वे राक्षसी सेना पूरी तरह से नष्ट हो गई। बालकों ने कहा, देव, आपकी आज्ञा से हमने विशाल दैत्य सेना का बात ही बात में संहार कर दिया। अब और जो कहो वही हम करें। वर यात्रा पुनः आगे बढ़ी। धीरे धीरे इतनी दूर पहुंच गए कि वहां से उग्रेक्षण की राजधानी गंडकी नगर एक योजन दूर रह गई। वहां गणेश जी अपने वाहन मयूर से उतर पड़े। यहाँ गणेश जी ने एक वृहद सिंहासन की स्थापना की जो अत्यंत सुंदर, दिव्य तथा भव्य था। उस पर उन्होंने शिव, शिवा और प्रमुख ऋषियों को बिठाया और अन्य सबको सिंहासन के आगे बैठने की व्यवस्था कर दी। इस प्रकार समस्त जन समूह वहां विश्राम करने के लिए ठहर गया। तभी मयूरेश बोले, हे जनक जननी, ऋषिगण, देवगण तथा शिवगण आदि, अभी गंडकी नगर में अनेक देवताओं के साथ भगवान श्री हरि आ रहे हैं। जब तक वे मुक्त ना हो जाएं तब तक विवाहोत्सव में कोई आनंद नहीं आएगा। इसलिए मेरी प्रतिज्ञा है कि मैं उन्हें मुक्त कराए बिना विवाह नहीं करूंगा। इसलिए कोई बुद्धिमान पुरुष दैत्यराज के पास जाकर उन्हें मुक्त करने का संदेश दे और वह उन्हें मुक्त करना स्वीकार ना करे तो हमें उससे युद्ध करना होगा। ब्रह्मा जी ने साधु साधु कहकर गणेश जी की प्रशंसा की और पुष्पदंत को दूत बनाकर भेजने का प्रस्ताव दिया। किंतु पुष्पदंत ने कहा कि अगर मैं दैत्यराज के सामने गया तो मुझे उसकी बातों से शीघ्र ही क्रोध आ जाएगा। इस कारण मैं नीति की रक्षा करने में असमर्थ रहूंगा। मैं तो उससे केवल युद्ध क्षेत्र में ही मिलना चाहता हूँ, इसलिए उसके पास किसी अन्य को भेजना ही उचित होगा। उसकी बात सुनकर अब विचार चलने लगा कि किसी अन्य को भेजा जाए। बहुत विचार करने के बाद मयूरेश ने ही समाधान किया कि मेरे विचार से तो नंदीश्वर को भेजना चाहिए। ये अत्यंत वीर, धीर, गंभीर, बुद्धिमान, पराशय को शीघ्र समझने वाले और चतुर हैं। इनसे अधिक उपयुक्त अन्य कोई व्यक्ति प्रतीत नहीं होता। शिवजी ने भी अपनी सहमति दी कि पुत्र, तुम्हारा चुनाव ठीक है। नंदी को विविध प्रकार के रत्न आभूषण दो। आदेश पालन के बाद गणपति ने कहा, नंदीश्वर, वहां जाकर देवगण की मुक्ति का ही उद्देश्य ध्यान में रखना। जाइए, आपको सफलता प्राप्त हो। नंदीश्वर ने शिव, शिवा और गणेश्वर को प्रणाम कर वायु वेग से प्रस्थान कर दिया और उग्रेक्षण के सभा द्वार पर द्वारपाल को अपना परिचय देकर दैत्यराज से मिलने की बात कही। द्वारपाल ने जाकर सूचना दी तो उसने उन्हें बुला लाने की आज्ञा दे दी। नंदीश्वर ने उस विशाल भव्य और सुसज्जित सभा में प्रवेश किया।
आज की कथा में बस इतना ही। इसके आगे का वृत्तांत आप सभी अगले अध्याय में जरूर सुनिएगा।